आखिरकार PTM KYC कराने वाले लोगों के लिए बहुत बड़ी खुश खबरी जी हाँ PTM KYC Unband Date से Related मुझे हाली में एक नया अपडेट पता चला है हाली में ही हुआ ऐसा कि PTM KYC Correspondent जो हमारे KYC Agent Serian होते हैं उन्होंने मुझे यहाँ पर कॉल करके PTM Agent App के अंदर यहाँ पर नई सैटिंग करने को कहा और सैटिंग करने के बारे में मैंने पूछा कि यार सैटिंग क्यों करा रहे हूं PTM के वाइसी चालू तो हो नी रही जो भी लोग PTM के वाइसी कराने आ रहे हैं वो वापिस होके निराश होके जा रहे हैं तो PTM के वाइसी तो ख्यालू है नी तो क्या मैं सैटिंग करूँ तो उन्होंने मुझे हाली में ही नए अपडेट देते हुए जी हाँ आप सभी के लिए खुशकबरी बताते हुए यहाँ पर PTM के Saving Account याने की Agent अप के अंदर यहाँ पर नए चेंजिस करवाए हैं और यहाँ पर बताया जा रहा है कि यह नए चेंजिस इसलिए हो रहे हैं कि आने वाले कुछ जुनों के अंदर PTMKYC चाली होने के चांसेज बताया जा रहे हैं आने वाले कुछ दिनों में Paytm KYC चालू हो सकती है जिन लोगों को Paytm KYC करानी है और Paytm के अंदर Saving Account या वालेट को Activate कराना है उनके लिए ये जबरदस अपडेट हो चुका है हो सकता है क्योंकि Paytm के अंदर जितने भी लोग KYC कराने जाते हैं या वो अपने Online Process के साथ जा भी हो रहा है और KYC भी हो रही है बाकी जो नए यूजर है जिन्होंने हाली में Paytm को चालू करने के लिए Paytm आपको Play Store से डाउनलोड किया है उनके लिए Paytm KYC नहीं हो पा रही है तो उन लोगों के लिए यहाँ पर अच्छी ख़बर यह है कि Paytm correspondent होने के नाते मुझे य जा रहे हैं आज है यहाँ पर 7-8 जून आ जा चुकी है लेकिन आने वाले अगले वीक के अंदर Paytm KYC अनबैन हो सकती है Paytm के सभी लोग Paytm के अंदर KYC करा सकते हैं अब एक वीक का मतलब क्या है यहाँ पर अंदादा बताया जा रहा है कि Paytm के अंदर 15 जून तक KYC होने Paytm सेमिंग अकाउंट भी उपन करा सकेंगे तो Paytm वालेट के वाइसी और Paytm के टिपी तो यह था Paytm के वाइसी अनबैन डेट से रिलेटिड नया अफडेट आप आपको समझ में आ गया हो मन में कोई सवाल रह गया हो तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा